हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं अदर इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर की, ठीक है। तो अदर इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर से मतलब क्या है कि हम पिछली वीडियोस में बात कर चुके थे माल रोटेशन की, इंटोससेप्शन की और वोल्वुलस सब की बात कर चुके हैं। तो कुछ और हैं, इसको हम यहाँ पे बात कर लेते हैं, ठीक है। तो हम सबके बारे में डिटेल में बात कर रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं एक्यूट mesenteric ischemia. तो एक्यूट mesenteric ischemia नाम से पता चल रहा है कि मेसेंटेरिक वेसल्स में इस्चीमिया होगा और ये एक्यूट होगा। तो देखिए, बताया गया critical blockage of intestinal blood flow. तो इंटेस्टाइनल ब्लॉकेज में क्रिटिकल ब्लड फ्लो हो जाएगा और often embolic occlusion of superior mesenteric artery. तो सुपीरियर mesenteric आर्टरी में एम्बोलिक ऑक्लूजन होगा, जिसकी वजह से सुपीरियर mesenteric आर्टरी का जो इलाका है ना, पूरा यहाँ ड्यूडेनम से लेकर ट्रांसवर्स कॉलोन तक, ये यहाँ पे हमको नेक्रोसिस वगैरह देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले इस्चीमिया होगी, फिर नेक्रोसिस वगैरह होगी, ठीक। तो अगर ये आठ घंटे से ज़्यादा है तो यहाँ पे नेक्रोसिस हो जाएगी और यही सबसे बड़ा कॉज है। जब नेक्रोसिस होगी तो हम इसको रिमूव करेंगे सुपीरियर mesenteric आर्टरी के एरिया को, और जब ये रिमूव होगा तो यहाँ ड्यूडेनम से लेके और यहाँ transverse colon, two third of the transverse colon जब रिमूव करेंगे तो ये क्या है, लगभग पूरा हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन रिमूव हो गया और इसी वजह से ये मोस्ट कॉमन कॉज ऑफ है शॉर्ट बाउल सिंड्रोम का, ठीक है। तो ये critical blockage of the intestinal blood flow, तो ये हो गया। और इसमें सबसे ज़्यादा हमको देखने को मिलता है सुपीरियर mesenteric आर्टरी में एम्बोलाई का ऑक्लूजन, जिसकी वजह से हमको शॉर्ट बाउल सिंड्रोम देखने को मिलता है। तो वही देखिए स्मॉल बाउल नेक्रोसिस, तो जब ऐसा होगा तो स्मॉल बाउल की नेक्रोसिस होगी तो उसको हम रिमूव कर देंगे। और यहाँ पे सिम्टम क्या प्रेजेंट होंगे, तो देखिए abdominal pain out of proportion to physical finding. तो फिजिकल फाइंडिंग में हमको जितना दिखता है उससे ज़्यादा हमको एब्डोमिनल पेन इसमें देखने को मिलेगा। और इसमें देखिए रेड स्टूल देखने को मिलेगा, जिसको हम करंट जेली स्टूल भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया एक्यूट mesenteric ischemia, और ये किसी में भी देखने को मिल सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा सुपीरियर mesenteric आर्टरी में देखने को मिलता है। तो ये देखिए, ये देखिए, ये यहाँ पे दिखाया गया, ठीक। तो ये हमारा हो गया एक्यूट mesenteric ischemia. और उसके बाद फिर हम बात करते हैं Angiodysplasia की, ठीक है। तो Angiodysplasia क्या होता है, तो देखिए Angiodysplasia ऐसा होता है कि ये जो हमारी वेसल्स यहाँ पे है ना, ये इनलार्ज होती हैं, और इनलार्ज सिर्फ नहीं होंगी, मीन्स चौड़ी सिर्फ नहीं होंगी, ये ट्विस्ट भी होंगी, ठीक है। तो चौड़ी भी होंगी, ऐसे ट्विस्ट भी होंगी, ठीक है। तो यही होगा हमको Angiodysplasia की कंडीशन में, ठीक है। और Angiodysplasia क्या है, second most common cause of massive lower GI haemorrhage. तो मैसिव लोअर जीआई हेमरेज का सेकंड मोस्ट कॉमन कॉज क्या है, Angiodysplasia है। तो यही देखिए आप बताया गया कि टॉर्टस डायलेशन ऑफ वेसल्स, तो वेसल्स जो है ये डायलेट भी होंगे और टॉर्टस डायलेट होंगे, यानी टेढ़ी मेढ़ी उसमें फॉर्म में डायलेट होंगी, ठीक है। और इसी वजह से हमको हिमेटोसीजिया देखने को मिलेगा, यानी स्टूल में हमको ब्लड देखने को मिलेगा, ठीक है, हिमेटोसीजिया देखने को मिलेगा। इसलिए हम बताएं कि second most common cause of massive lower GI haemorrhage यही है, ठीक है, Angiodysplasia. और फिर इसमें देखिए क्या होता है, most often found in the right side colon. तो हम जब बात किए थे इसकी पहले भी कि ब्लीडिंग सबसे ज़्यादा हमको कहाँ देखने को मिलती है, तो राइट साइड कॉलोन में हमको सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है। तो राइट साइड कॉलोन में हमको देखने को मिलेगी। और more common in older patient, तो ये more common in older patient, older patient में हमको ज़्यादा देखने को मिलेगा। और कंफर्म बाय एंजियोग्राफी, तो इसको हम कंफर्म करने के लिए एंजियोग्राफी करते हैं, ठीक।
और associated with end stage renal disease, और ये एसोसिएट होता है एंड स्टेज रीनल डिजीज से, ये पहला हो गया। और दूसरा हुआ वॉन विलेब्रांड डिजीज, और इसमें जब वॉन विलेब्रांड डिजीज होगी तो इसमें A D A M T S thirteen gene का रोल होता है, ठीक है। और एओर्टिक स्टेनोसिस से भी ये एसोसिएट होता है, और जब एओर्टिक स्टेनोसिस से ये एसोसिएट होगा इसको हम हाइडी सिंड्रोम भी बोलते हैं, ठीक है। तो अगर ये एओर्टिक स्टेनोसिस से एसोसिएट है तो ये हाइडी सिंड्रोम हो गया। और यहाँ पे अगर हम मैनेजमेंट की बात करें तो एम्बोलाइजिंग द ब्लीडिंग वेसल्स, तो ये जो ब्लीडिंग वेसल्स जो ये चौड़ी हुई थी ना इस तरह, इसको हम एम्बोलाइज करके यहाँ से ब्लीडिंग को रोकेंगे, ठीक है। तो ये इसका मैनेजमेंट हुआ। और उसके बाद फिर अब हम बात करते हैं क्रोनिक mesenteric ischemia. ये देखिए एक्यूट mesenteric ischemia था और ये क्रोनिक mesenteric ischemia है। अब इसमें क्या होता है क्रोनिक mesenteric ischemia में कि जो हमारी मेसेंटेरी है ना, यहाँ पे इस्कीमिया हो गया, यानी यहाँ पे प्रॉपर ब्लड नहीं जा पाएगा। क्यों? तो देखिए इंटेस्टाइनल एंजाइना भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है। क्रोनिक mesenteric ischemia को इंटेस्टाइनल एंजाइना बोलते हैं। और यहाँ पे देखिए atherosclerosis of the coeliac artery, तो सीलियक आर्टरी या सुपीरियर mesenteric आर्टरी या इंफीरियर mesenteric आर्टरी, इन सब का एथेरोस्क्लेरोसिस हो जाता है। और ये देखिए धीरे धीरे होता है। यहाँ पे देखिए क्रिटिकल ब्लॉकेज हो रहा था, इस वजह से इसको एक्यूट में कंसीडर किया गया, लेकिन यहाँ पे एथेरोस्क्लेरोसिस होगा और धीरे धीरे ये ब्लॉक होंगी, इसी वजह से इसको क्रोनिक mesenteric ischemia में शुमार किया गया। और ये सीलियक आर्टरी में भी देखने को मिल सकता है, इंफीरियर में भी देखने को मिल सकता है और सुपीरियर mesenteric आर्टरी में भी। और सबसे ज़्यादा इसमें सुपीरियर mesenteric आर्टरी ही अफेक्ट होती है, यहाँ बताया गया, ठीक। और जब ऐसा होगा तो क्या होगा, इंटेस्टाइनल हाइपोपरफ्यूजन देखने को मिलेगा, क्योंकि जब ये ब्लॉक हो जाएंगी, देखिए ये हमारी सुपर सुपीरियर mesenteric आर्टरी अगर ब्लॉक होगी कोई भी आर्टरी, तो यहाँ ब्लड कम जाएगा, इस वजह से इंटेस्टाइनल हाइपोपरफ्यूजन हमको देखने को मिलेगा। और पोस्ट पेरेंडियल एपिगैस्ट्रिक पेन देखने को मिलेगा। और पोस्ट पेरेंडियल एपिगैस्ट्रिक पेन इसलिए देखने को मिलेगा कि जब हम खाना खा लेते हैं ना, तो खाना खाने के बाद ज़्यादा ब्लड सर्कुलेशन हमारे जीआईटी को जाता है, ताकि यहाँ पे जो डाइजेशन वगैरह हो ना वो प्रॉपर हो। इसी वजह से ब्रेन की तरफ सर्कुलेशन कम होता है और हमको नींद भी आती है खाना खाने के बाद। तो पोस्ट पेरेंडियल एपिगैस्ट्रिक पेन इसलिए देखने को मिलेगा कि अब वेसल्स डायलेट होंगी, लेकिन यहाँ पे डिमांड बढ़ी, लेकिन ये एथेरोस्क्लेरोसिस की वजह से ब्लड इधर ज़्यादा नहीं आ पाएगा, इस वजह से पोस्ट पेरेंडियल एपिगैस्ट्रिक पेन हमको देखने को मिलेगा। और food aversion and weight loss, तो खाना खाने का मन नहीं करेगा, यानी खाना ऐसे अजीब सा होगा और खाना खाने का मन नहीं करेगा, एंड वेट लॉस भी ये हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। और वेट लॉस क्यों देखने को मिलेगा? क्योंकि जब खाना खाने का मन नहीं करेगा और खाना खाने के बाद जब पेट दर्द होता है तो पेशेंट अपने आप को धीरे धीरे खाना छोड़ते रहता है और धीरे धीरे उसकी डाइट कम होती है, इस वजह से वेट लॉस होगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्रोनिक mesenteric ischemia. और इसमें हम क्या बात किए तो देखिए इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस की बात करें तो सीटी एंजियोग्राफी इसमें हम करते हैं, ठीक है। तो सीटी एंजियोग्राफी में हमको पता चल जाता है कि यहाँ पे एथेरोस्क्लेरोसिस कहाँ पे है। और इसके ट्रीटमेंट की बात करें या मैनेजमेंट की बात करें तो बाईपास ग्राफ्टिंग, देखिए हम यहाँ पे बना रखे हैं कि जैसे यहाँ पे इस्कीमिया है तो बाईपास ग्राफ्टिंग हम कर देंगे ताकि यहाँ से ब्लड यहाँ आ जाए, तो ये इसका मैनेजमेंट हो गया।
और जब इसको हम एक्सरे पे देखेंगे तो थंब प्रिंटिंग साइन भी हमको यहाँ पे दिखता है। ये देखिए यहाँ पे हम बना रहे हैं, ये देखिए ये जो है थंब प्रिंटिंग साइन ये हमको एक्सरे में दिखेगा, क्रोनिक mesenteric ischemia में भी और colonic ischemia में भी। देखिए जब कोलोन में इस्चीमिया होगा तब भी हमको दिखेगा। तो देखिए कैसे, तो देखिए ये हमारा हो गया तीन, ठीक है, एक्यूट mesenteric ischemia, Angiodysplasia और क्रोनिक mesenteric ischemia. अब हम बात करते हैं colonic ischemia की। तो देखिए colonic ischemia क्या होता है, क्रैम्पी एब्डोमिनल पेन। तो एब्डोमिनल में क्रैम्प होगा, पेन होगा, फॉलोड बाय हिमेटोसीजिया, ठीक है, इसमें हिमेटोसीजिया भी प्रेजेंट होगा और हमको इस वजह से स्टूल में ब्लड देखने को मिलेगा। Commonly occurs at watershed areas, और ये कॉमनली वाटर शेड एरिया में देखने को मिलेगा क्योंकि कॉलोन है, देखिए कॉलोन में इस्चीमिया, तो कॉलोन में ये देखिए ये वाला एरिया जो होता है ये, ये वाटर शेड एरिया होता है, क्योंकि यहाँ तक जो होती है हमारी सुपीरियर mesenteric आर्टरी सप्लाई करती है और ये वाले एरिया को हमारी इंफीरियर mesenteric आर्टरी सप्लाई करती है और इस पे कुछ ब्रांचेस जाती हैं, इस वजह से ये एरिया वाटर शेड एरिया होता है और यहाँ पे भी वाटर शेड एरिया होता है। तो वाटर शेड एरिया में सबसे ज़्यादा हमको इफेक्ट देखने को मिलता है। तो वही है कि crampy abdominal pain followed by hematochezia commonly occurs at watershed areas. देखिए वाटर शेड एरिया कौन कौन से हैं, तो स्प्लेनिक फ्लेक्सर, तो स्प्लेनिक फ्लेक्सर देखिए इसको हम स्प्लेनिक फ्लेक्सर बोलते हैं ये, और रेक्टोसिग्मॉइड जंक्शन। तो देखिए सिग्मॉइड कॉलोन और रेक्टम का जो जंक्शन है ना ये यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा। और ये टिपिकली अफेक्ट्स ओल्डर एडल्ट्स और ये मोस्ट कॉमनली ओल्डर्स को अफेक्ट करता है colonic ischemia. और इसमें भी देखिए जब हम एक्सरे करेंगे ना तो थंब प्रिंटिंग साइन हमको इसमें भी मिलेगी, और ये क्यों मिलेगी, म्यूकोजल एडिमा या हेमोरेज की वजह से हमको ये थंब प्रिंटिंग साइन देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये देखिए ये थंब प्रिंटिंग साइन है, ठीक। तो ये हमारा हो गया colonic ischemia. तो colonic ischemia में हम देख लिया कि इसमें हेमेटोसीजिया भी प्रेजेंट होगा और ये most commonly water shed area में वो करेगा। तो वाटर शेड एरिया कहाँ कहाँ है कोलोन में, तो ये देखिए ये स्प्लेनिक फ्लेक्सर है यहाँ पे और ये रेक्टो सिग्मॉइड जंक्शन है यहाँ पे, ठीक है। तो हो गया। और ये टिपिकली ओल्डर्स में देखने को मिलता है और इसमें थंब प्रिंटिंग साइन देखने को मिलती है, ठीक है, हेमोरेज या एडिमा की वजह से। तो ये हो गया। अब इसके बाद हम बात करते हैं नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस की। तो नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे एंटेरोकोलाइटिस होगा और ये नेक्रोटाइजिंग होगा, और ये किस में देखने को मिलेगा, सीन इन प्रीमेच्योर, तो ये प्रीमेच्योर में देखने को मिलेगा। और formula fed infants with immature immune system, formula fed infant हम बोलते हैं कि वो इन्फेंट्स जिनको माँ का दूध नहीं मिल रहा है, बल्कि माँ के दूध में जो जो कंपोजिशन होता है ना तो वो उसमें दूसरे उसमें फॉर्म में मिला के दिया जाता है। जैसे आजकल बहुत सारे आते हैं ना सप्लीमेंट जो बच्चों को दिए जाते हैं माँ के दूध की जगह पे, तो उन सब में क्योंकि माँ का दूध नेचुरल है उसमें जो जो चीज़ें पाई जाएंगी वो जो हम आर्टिफिशियल बनाते हैं उसमें नहीं प्रेजेंट होता है। इस वजह से ये सीन इन प्रीमेच्योर में देखने को मिलेगा या फार्मूला फेड इन्फेंट, क्योंकि फार्मूला फेड इन्फेंट्स में क्या होता है, इमेच्योर इम्यून सिस्टम होता है, ठीक है। तो ये इसमें नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस देखने को मिलेगी। और इसमें होगा क्या कि देखिए नेक्रोसिस ऑफ इंटेस्टाइनल म्यूकोसा, तो नाम से ही पता चला कि इंटेस्टाइनल म्यूकोसा का नेक्रोसिस हो जाएगा। और most commonly terminal ileum and proximal colon, तो ये टर्मिनल इलियम और प्रॉक्सिमल कॉलोन ये मोस्ट कॉमनली यहाँ पे देखने को मिलता है। और which can lead to pneumatosis intestinalis.
न्यूमेटोसिस इंटेस्टिनेलिस हमको देखने को मिलेगा। तो ये देखिए, ये यहाँ पे दिखाया गया है, ये देखिए इंटेस्टाइन में हमको एयर देखने को मिलेगी, ठीक है, इसी को हम बोलते हैं न्यूमेटोसिस इंटेस्टिनेलिस, ठीक। तो ये हो गया हमारा। और इसमें न्यूमोपेरिटोनियम भी देखने को मिलेगा, यानी पेरिटोनियम में हमको गैसेस देखने को मिलेंगी और पोर्टल वेनस गैस भी हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस की फाइंडिंग, ठीक। तो नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस में हमको ये प्रीमेच्योर में या फार्मूला फेड इन्फेंट में देखने को मिलेगा, जब इनमें इम्यून सिस्टम कमज़ोर रहेगा। और इसमें नाम से ही पता चला कि जो म्यूकोसा है इसका नेक्रोसिस, इसकी नेक्रोसिस हो जाएगी। और ये टर्मिनल इलियम और प्रॉक्सिमल कोलन में मोस्ट कॉमनली देखने को मिलता है। और इसमें न्यूमेटोसिस इंटेस्टिनलिस देखने को मिलेगा और न्यूमोपेरिटोनियम देखने को मिलेगा और पोर्टल वेनस गैस देखने को मिलेगा, ठीक। अच्छा, हम यहाँ पे देखिए ileus को छोड़ा है, ठीक है। तो पैरालिटिक ileus यानी जो हमारी इलियम है ना, इसमें पैरालिसिस हो जाएगी, ये मूव नहीं करेगी, ठीक है। कोई फिजिकल ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे जो ये प्लेक्सिस है ना, नर्व प्लेक्सिस, ये काम नहीं करेगी। तो देखिए इंटेस्टाइनल हाइपोमोटिलिटी विदाउट ऑब्स्ट्रक्शन, तो यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होगा, बस इंटेस्टाइन जो है ये हाइपोमोटाइल हो जाएगी, यानी मोटाइल अच्छे से नहीं रहेगी। और इसकी वजह से फिर क्या देखने को मिलेगा, तो देखिए कॉन्स्टिपेशन एंड डिक्रीज फ्लैटस, तो कॉन्स्टिपेशन हमको देखने को मिलेगा और फ्लैटस डिक्रीज हो जाएगा। तो फ्लैटस का मतलब क्या है कि decrease intake of gas producing things या फूड, तो जो चीज़ें गैस प्रोड्यूस करती हैं वो खाने का मन नहीं करेगा, बिल्कुल हमारा मन हट जाएगा। तो यही है कॉन्स्टिपेशन और डिक्रीज फ्लैटस देखने को मिलेगा। और डिस्टेंडेड टिम्पेनिक एब्डोमेन, ठीक है, डिस्टेंडेड या टिम्पेनिक एब्डोमेन हमको देखने को मिलेगा, यानी पेट ऐसे बहुत ज़्यादा बाहर निकला रहेगा, ठीक है, इसी को हम टिम्पेनिक एब्डोमेन बोलते हैं। और विद डिक्रीज बाउल साउंड, और बाउल साउंड भी डिक्रीज हो जाएगा जब हम स्टेथोस्कोप से ऑस्कल्टेट करेंगे तो बाउल साउंड हमको कम दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट ही नहीं हो रही है। और ये एसोसिएट किससे होता है, तो देखिए एसोसिएटेड विद एब्डोमिनल सर्जरीज, तो एब्डोमिनल सर्जरीज से ये एसोसिएट होता है और ओपियाइड से ये एसोसिएट होता है। हाइपोकैलेमिया, ये देखिए बहुत ही कॉमन चीज़ है, ठीक है। तो most common cause of prolong paralytic ileus जो है ये हाइपोकैलेमिया ही है, और सेप्सिस भी इसका कॉज है, ठीक है। तो ये सारे इसके कॉज हैं, ठीक है, इसी से एसोसिएट होता है। और इसमें देखिए एक चीज़ और बताई गई कि हर्शस्प्रंग डिजीज का ट्रांजिशन जोन नहीं होता है, ठीक है। तो no transition zone on imaging, तो इमेजिंग में हमको कोई ट्रांजिशन जोन नहीं देखने को मिलेगा। और ट्रीटमेंट जो है ये बावेल रेस्ट या इलेक्ट्रोलाइट करेक्शन और कोलिनर्जिक ड्रग्स, ये जो है स्टिमुलेट इंटेस्टाइनल मोटिलिटी, ठीक है, इंटेस्टाइनल मोटिलिटी को ये स्टिमुलेट करते हैं कोलिनर्जिक ड्रग्स, इस वजह से इसको हम देंगे, ठीक। तो ये हो गया हमारा पैरालिटिक ileus. तो यहाँ पे ileus में हमको पैरालिसिस देखने को मिलेगी, लेकिन ये हर्शस्प्रंग डिजीज़ की तरह नहीं होगा। हर्शस्प्रंग डिजीज़ में यहाँ पे प्रेजेंट ही नहीं थे, ठीक है, यहाँ पे नर्व प्लेक्सिस प्रेजेंट ही नहीं थी, इस वजह से इधर जो है हमको मेगा कॉलोन देखने को मिल रहा था। लेकिन यहाँ पे क्या है, ये स्लो हो जाएगा, और इसी वजह से यहाँ पे हमको एक बहुत बड़ा फीचर क्या कि ट्रांजिशन जोन नहीं देखने को मिलेगा, जबकि हर्शस्प्रंग डिजीज़ में हमको ट्रांजिशन जोन देखने को मिल रहा था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा।
और ट्रीटमेंट हम बता दिए कि बावेल रेस्ट, कि बावेल को हम रेस्ट दे देंगे, ठीक है, और इलेक्ट्रोलाइट को हम करेक्ट कर देंगे क्योंकि यहाँ पे देखिए हाइपोकैलेमिया वगैरह की वजह से हो रहा है, और कोलिनर्जिक ड्रग्स देंगे ताकि ये इंटेस्टाइन जो है ये इसकी मोटिलिटी इंक्रीज हो जाए, ठीक। तो ये हो गया। और ये नेक्रोटाइजिंग एंटेरोकोलाइटिस हम बात कर चुके हैं। अब देखिए प्रोक्टाइटिस की बात करते हैं।